Anamika's food journey में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे दालिया के लड्डू, जिसे हम मारवाड़ी में सातू भी कहते हैं। मिक्सर के बर्तन में हम लेंगे दो सौ पचास ग्राम रोस्टेड चना दाल। इसे हम पाउडर कर लेंगे। इस रोस्टेड चना दाल यानी दालिया के पाउडर को हम आटे के छन्नी से छान लेंगे ताकि हमें महीन दालिया का पाउडर मिल जाए। यह छानने के बाद जो दरदरा दालिया बच जाएगा इसे हम चटनी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्सर के बर्तन में हम लेंगे एक सौ पच्चीस ग्राम चीनी, आप आपके स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, और इसे हम पीस लेंगे। इस पीसी हुई चीनी को हम छन्नी से दालिया के पाउडर में मिक्स कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच इलायची का पाउडर और इसमें धीरे धीरे हम पिघला हुआ घी डालेंगे और मिक्स करेंगे। हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पिघला हुआ घी डालेंगे। यह सब एक साथ आकर एक जीव होकर एक आटे का गोला जैसा बन जाए ताकि जिसके हम लड्डू बांध सके, तब तक इसमें हमें घी डालना है। इस इसे बनाने के लिए हम गैस का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो काफ़ी क्विक बन जाते हैं ये लड्डू। हम इसमें धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके घी ऐड करते रहेंगे। इसे हम हाथ से मिला लेंगे ताकि यह बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। यह सब एक साथ आकर लड्डू बनने लगे तब तक इसमें हमें घी डालना है। ये देखिए, ये आटे जैसा बन चुका है। इसके अब लड्डू भी बनने लगे हैं। इसे हम दो मिनट गूंद लेंगे ताकि सारी सामग्री अच्छे से एक जीव हो जाए। अब इसके हम लड्डू बांध लेंगे। हमने पिघले हुए घी का इस्तेमाल किया है इसलिए यह लड्डू अभी नरम है, बट जैसे ही घी रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा यह लड्डू बहुत अच्छे से सेट हो जाएंगे। हमारे स्वादिष्ट लड्डू क्विकली तैयार है। धन्यवाद।